तो खेले डूकर टूकर टू अवार चैनल एड़ू केंवर्ट। एड़ूटेंबंट इड़ूकेशन विदिन इड़ूस सब्सक्राइब तो सबसे फेले हमें ग्रामर वजए कि ग्रामर है क्या ग्रामर जन लेते हैं तो आपने हिंदी में ग्रामर क्या पढ़ा था कि व्याकरन वह माध्या में जिसके द्वारा कुई किसी भासा को लिखना या समझना सुद्ध लिखना या बूरना जाए किसी लेंग्वेश को पापर ली से वहीं इंग्लिश में भी हो सकता है जिसके द्वारा कोई किसी भासा की नियमों को यूज करता है यूपीयोग करता है आई हो समझना आगे आपको फिर मैंने आपको अल्फाबेट बताया था तो व्याकरन व्याकरन वाद हमें वर्ड माला अल्फाबेट जाना पहुत ज़री होता है इंग्लिश में आपने अल्फाबेट पर रहे हैं A B C D E F G तो टोटल कितने होते हैं वर 26 होता है अल्फाबेट जान दीजिए अल्फाबेट लेटर का एक फिक्स्ट ओर्डर होता है जैसे मैं पहले अगर B लिख देता हूं फिर A लिखता हूं या E लिखता हूं तो यह अल्फाबेट मैं नहीं कह सकता है इन्हें मैं इंडिविजुली मतलब अकेले केले लेटर बोल सकता हूं बट मैंने इन्हें अल्फाबेट नहीं बोल सकता है अल्फबेट में कब बोलूँगा जब मैं इने एक fixed order में रखोंगा fixed order का मतलब A, B, C, T, Z तब मैं इने बोलुआ कि हाँ यह alphabet है क्यों alphabet है क्यों alphabet है क्यों मैंने इने fixed order में रख दिया है I hope समझ गया आप alphabet क्या होता है फिर हम letter जानते है letter आप पूछ सकते हो कि letter क्या होता है letter एक sign होता जिसके माधन से उनकिसी language को समझते है या वो होते है अगर मैंने एक letter लिख दिया A मतलब आप रिमाज तुर्ण क्लिक करेगा कहां पर कि यह English language है तो letters एक तरीके के sign होते हैं जो हमने किसी language को बताते हैं कि वह कौनसी language है letters आप पढ़े हैं दो पाड़ के होते हैं एक होता है vowel और एक होता है consonant जिसे हम स्वर और व्यंजन हिंदी में बोलते हैं तो vowels क्या होते हैं A, E, I, O, U मैंने आपको vowel की भी definition दी थी क्या definition दी थी मैंने vowel की कि वोवेल को हम अपना vocal track यह जो हमारा move है इसको open करके बोलते हैं A, E, I, O, U हमारा vocal track open consonant, consonant को हम थोड़ा सा बंद करके बोलते हैं B, C, D, F तो देखिए हमारा vocal track हलका सा construct कर रहा है थोड़ा सा बंद है तो वोवेल क्यों से होते हैं A, E, I, O, U पांच वोवेल होते हैं और इनको छोड़ करके जितने भी बच गया वो सारे हो गया आपके consonant और last में मैं word बता देता हूं word क्या होता है group of a letters that expresses a particular meaning यह letters का group होता है जो की किसी word को किसी meaning को बताता है जैसे like चलिए मैं three letters लेता हूं एक letter मैंने U ले लिया, S ले लिया, N ले लिया, U sun कोई मतलब हुआ इसका नहीं है इसका कोई मतलब नहीं हुआ, बट अगर मैं इसे sun लिख दूँ तो sun का मतलब आप जानते हैं कि सूरिय होता है तो अगर मैंने इसे fixed order में नहीं रखा, सही तरीके समय नहीं रखा तो यह meaning नहीं देगा हमें अगर मैंने सही से इसको लिख दिया तो यह meaning देने लगा तो पहली PDF फाइल जो मैंने भेजी थी उसकी वीडियो लेक्चर है नेक्स जो मैंने आपको भेजी है उसकी PDF उसके अभी वीडियो लेक्चर में जदली आपको upload कर दूँगा यूट्यूब चैनल पर मैं अपने upload कर रहा हूँ तरकि आपको quality में कोई difference नहीं हो आप जानते हो कि Whatsapp पर सेनी करने पर थोड़ी से quality blur हो जाती है तो मैं यूट्यूब पर इसको upload कर दे रहा हूँ उसकी link में कर दे रहा हूँ